Aalu Kisan bhaiyon ke liye Badi khushkhabari, आलू भाव में आई तूफानी तेजी। नमस्कार किसान भाइयों, मैं Raju भैया आज के इस वीडियो में सभी किसान भाइयों का स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, अक्टूबर के महीने में आलू के भाव में आई तूफानी तेजी। जी हां, पूरे भारत की बात करूं तो पूरे भारत में आलू का व्यापार, आलू का बिजनेस, आलू का जो इस समय भाव चल रहा है बहुत अच्छा बना हुआ है और आलू का भाव और भी बढ़ने वाला है। मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, इस समय जो आलू का भाव है, अगर मैं होलसेल भाव की बात करूं तो पूरे भारत में आलू अपना रंग दिखा रहा है, क्योंकि नया आलू आने में अभी पंद्रह से बीस दिन लग सकता है और इसी बीच में आलू अपना रंग दिखाएगा। जी हाँ मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आलू की निकासी स्टोर से दबादब हो रही है और पूरे भारत में आलू का व्यापार जोर शोर से हो रहा है। ये उत्तर प्रदेश हो, चाहे बिहार हो, चाहे हरियाणा हो, पंजाब हो, राजस्थान हो, महाराष्ट्र हो, किसी भी कोने में चले जाएं तो आपको आलू का भाव सुनकर आपके रोएं खड़े हो जाएंगे कि आलू के भाव में दोबारा फिर से तेज़ी आ चुकी है। जो आलू पंद्रह रुपये लेकर बीस पच्चीस रुपये किलो के भाव में बिकना शुरू हो गया था, वही आलू अब तीस रुपये लेकर चालीस पचास रुपये किलो आलू रिटेल भाव में बिकना शुरू हो गया है। यानी कि पूरे भारत में तीस से लेकर पचास रुपये आलू नॉर्मल आलू बिक रहा है, जो कि आलू रोज़मर्रा हमारे देश के लोग खाते हैं। अन्य देशों में भी इसका व्यापार होता है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आलू का जो भाव है, आलू का जो रेट है, इस समय पूरे भारत में अगर मैं होलसेल भाव की बात करूं, जो इसकी बोरियां हैं पचास पचास किलो की भर्ती होती है, चाहे पंजाब हो, चाहे हरियाणा हो, उत्तर प्रदेश हो, जहां भी ये जाता है पचास पचास किलो का वजन करके वहां जाता है। चाहे कहीं भी आलू पैदा होता है, पचास किलो की भर्ती करके पूरे भारत में इसको बेचा जाता है। मेरे प्यारे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आलू का जो भाव है, अगर मैं कितनों भी हल्के आलू की बात करूं, चाहे वो लाल आलू है, चाहे डायमंड है, चाहे पुखराज है, चिप्सोना है, सूर्या सूर्या आलू है, चंद्रमुखी है, ज्योति आलू है, जितने भी आलू मंडियों में पहुंच रहे हैं, सभी आलूओं का अगर मैं भाव करूं तो नीचे से कितना भी हल्का आलू है, हल्के से हल्का आलू आठ सौ से लेकर ऊपर बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ का भाव आलू का बाज़ार बना हुआ है पूरे भारत में। अलग अलग स्टेट में, अलग अलग राज्य में अलग अलग भाव है। जहां आलू का ज़्यादा पैदावार है वहां कम है। जहाँ आलू का पैदावार कम है, खपत ज़्यादा है, वहाँ आलू का भाव ज़्यादा है। अगर आलू सबसे ज़्यादा, सबसे सस्ता अगर आलू कहीं मिलता है तो वो पंजाब है। पंजाब में अभी सबसे सस्ता आलू आपको आसानी पूर्वक मिल जाता है। पंजाब से आलू उठाकर अगर आप व्यापारी करते हैं, आलू का व्यापार करते हैं, आलू का बिजनेस है, अगर आलू के बहुत बड़ा व्यापारी हैं तो पंजाब से आलू लेकर आप किसी भी स्टेट में आप बिजनेस कर सकते हैं इसका और अच्छा पैसा, अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। क्योंकि जितना व्यापार के बारे में आपको पता है, उतना हमको नहीं पता है। अगर आप यहाँ से आलू अच्छे भाव में मिल जाता है तो आपका आलू अच्छे भाव में आगे जाके बिक जाएगा। अब आपने देखा, देखना है किस राज्य में आलू क्या भाव है, किस राज्य में आलू कितना में बिक रहा है। आप संपर्क करके आप मंडियों में पूरी जान पहचान करके आप अपना आलू वहाँ भेज सकते हो और पैसे का लेन देन का हिसाब किताब आप खुद देख लें कि कहाँ पैसा आपका सही पूर्वक मिल जाता है और कहाँ नहीं मिलता है। जोखिम लेना ना लेना ये आपकी मर्ज़ी है। बिजनेस को आगे बढ़ाना या करना ना करना आपकी मर्ज़ी है। लेकिन इसमें जो आलू का भाव है बहुत ही अच्छा बना हुआ है। ये पंद्रह से बीस दिन के अंदर अगर आलू का व्यापार करते हैं तो अच्छी इनकम आप पंद्रह से बीस दिन के अंदर आप कमा सकते हो। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आलू का जो भाव है बहुत ही अच्छा बना हुआ है और हो सकता है कि दस पंद्रह दिन के अंदर आलू के भाव में और भी तूफानी आने की संभावना है। तो मेरे प्यारे प्यारे साथियों, आज इस समय जो आलू का भाव बना हुआ है, सब माता रानी की देन है, ऊपर वाली कृपा है। और लोग बोल रहे थे आलू बिकेगा कौड़ियों के भाव फेंका जाएगा, तो दोस्तों ऐसी बात नहीं है। अब सब कुछ सुविधा हो गया है, बड़े बड़े स्टोर खुल गए हैं, बड़े बड़े कोल्ड स्टोर खुल गए हैं। अब कितना भी आलू हो तो आलू उसमें समा जाता है। अब वो डरने की बात नहीं है कि आलू हमारे किसान भाई सड़कों पे फेंकेंगे। अब धीरे धीरे अपने मर्जी से, अपने ही रणनीति के हिसाब से आलू बिकेगा। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक लिए आपसे इजाज़त।